नमस्कार आप देख रहे हैं एटियन लाइब और मैं हूँ चंदन आज महाशिवरात्री है और सबसे पहले आप सभी देश वासियों को महाशिवरात्री की हार्दिक शुब कामनाय और बधाई अभी हमारे टीम पहुची हुई है सिवान के महादेवा सिव मंदिर पे और आप काफी ज्यादा यहाँ पे भक्तों की भीड होती है और आज ठीक महाशिवरात्री के मौके पे आप देख सकते हैं यह सामने सिव मंदिर है और भक्तों की जो भीड है इसी द्वार से होकर के अंदर की तरफ गई हुई है यहाँ पे आप देख सकते हैं चारों तरफ लोगों कितनी ज़्यादा भीड है और अंदर की तरफ हम चलेंगे और वहाँ भी चल करके पूरे वहाँ अंदर के नजारे को दिखाएंगे कि जो सिवाले है महादेवा का पुराना है और काफी महत्यपुर्ण माना जाता है दूर दराज से लोग आते हैं यहाँ पे दर्सन करने के ल जादा भीड है बहुत सारे लोग अंदर से जला भीशेक करके भी आ रहे हैं बादल जी यहां पर मौझूद है कितनी ज्यादा भीड है अभी तो मूह के द्वार पर यहाँ देखने के बाद लग रहा है किवाय ने क्या लग लग रहाता है है वानेले सिया और हम लोग हर साल जो होती है वह तो है ही लेकिन इससे और बेटर बेवस्ता होनी चाहिए क्योंकि हम देखें आए कि बेरिकेटिंग का जो बेवस्ता वह सही धंक से नहीं हुआ है इसलिए काफी लोग जा के पहुंच जा रहे आगे और जल चलाने में सभी को दिकत भी हो रही होगी जलाविसेक करने के बाद लोग जो है अब बाहर की तरफ निकल रहे हलाकि अंदर हम चलेंगे और हम दिखाएंगे कि अंदर क्या कुछ इस्तिती है क्योंकि आज का जो दिन है काफी पाउन मना जाता है महाशिवरात्री है और शिवाले जो है तमाम पूरे देश भर के जवान में भी हमारी टीम पहुंची हुए है और हम दिखाने का प्रयास करेंगे अंदर चल कर कि किस तरीके से यहां भी जलाविसेक किया जा रहा है बिल्कुल अब महादेवा शिव मंदिर के अंदर हम लोग प्रयोश कर रहा है और आप देख सकते हैं यहां पर कि बताईए क्या करना चाहरी है देखिए कुछ लोग यहां पर जलाविसेक कर क्या हुआ हुए और जलाविसेक कर देखिए हैं लेकिन उसमें आधा घंडा खड़े थे आधा कोणे में और उसके बाद से किये कि इतना धाका मुखी ताई आप लोग जलाविशे कर दी अंदर जी हां हम जलाविशे कर दी क्या इस सिस्टम ठीक है एक बार पुरूस को छोड़ा जा रहा है कोई दिकत नहीं है हर बड़ी नहीं है घबराट नहीं है आराम से जलाविशे कीजिए का इंतजार यहां आपने देखा कि किस तरीके से जो स्रधालूप भगजन है उनका कहाना है कि भीड है लेकिन आ महादेव की क्रिपा है और इसको लेकर के यह लोग पंच मुखी जो प्रशिद मंदिर है और उसमें जलाभी से करने के लिए तमाम लोग जो है भकजन है जो महिलाएं है या फिर पुरूस है भारी तदाद मिहाँ पे पहुंचे हुए हम अंदर भी चलेंगे और वहां से पूरे इस नजारे को दिखाएंगे हमारे कैमरा में भी रीशू हमरे तो धीरे धीरे अब अंदर की तरफ हम परवेश कर रहा है और ये भीड आप देख भी सकते हैं अहला कि भीड जो है धीरे धीरे बढ़ रही है जैसे जैसे सुबा से लगतार यहां पे लंबी लाइन यहां पे लोगों की आगे बढ़ते नहीं है बहुत ज्यादा भीड सिवान के पंच मुखी मंदिर जोकी महादेवा में इस्तित है काफी प्रसिद मंदिर माना जाता है और इसको लेकर के एटियन लाइब की टीम लगातार बनी हुई और हम लोग मंदिर में अंदर परवेश करेंगे और देखेंगे कि कितनी ज्यादा है बहुत ज्यादा लोगों की भीड है जलाबीशे करने के लिए अब हम लोग मंदिर के तरफ परवेश कर रहे हैं और जो मुख के द्वार था आगे उसके बाद से हम लोग दूसरे द्वार पर परवेश कर गये और आप देख सकते हैं यहाँ पर भी कि अब भीड जो है य कुछ यहाँ पर होम गार्ट के जवान भी लगाएगा है लेकिन अंदर चलेंगे और बताईए क्या इस सित्ती है यहाँ पर इधर मुट जाएं इधर साइब बनिया यहाँ पर अब इस वार कुछ भीड ज्यादा है बहुत पहले सथ बहुत ज्यादा भीड इसमें राम होत लेकर आदमी बहुत ज्यादा ज्यादा अक्रोसित है जल चड़ाने के लिए लोगों बहुत ज्यादा उत्सा बनावी देखा जा रहा है लोगों में बहुत ज्यादा उत्सा है और इसको लेकर के आप देख सकते हैं यहाँ पर तमाम प्रशास्तिक पुलिस जो सुरक्षा बल हैं यह लोग भी लगे हुए हैं ताकि भीड़ पे काबू पाया जा सके तो यह हम भीड़ दिखा रहे हैं मुकेश जी क्या इस्तिती है मंदिर तो बिल्कुल आप देख सकते हैं यहाँ पर धीरे-धीरे जो सरधालू भगजन है इधर से आ भी रहे हैं जला विशेक करन और शिवाले में भी चलेंगे देखेंगे कि किस तरीके से जो सरधालू भगजन है कैसे यहाँ पर इतनी भाड़ी भीर के वावजुद जलाभी से करने के लिए पहुँचे हुए हैं हमारे शहयोगी रिशू के साथ चंदन कुमार एटियन लाइब